नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका GoodMorningIndia में। भारत बंद के चलते प्रदर्शनकारियों ने गाजीपुर बॉर्डर ब्लॉक कर दिया है। बता दें कि ये बंद संयुक्त किसान मोर्चा ने केंद्र सरकार के नए कृषि कानूनों के खिलाफ बुलाया है। किसान मोर्चा तीनों कृषि कानून को वापस लेने की मांग कर रहा है। अंबाला में कृषि कानूनों के खिलाफ संयुक्त किसान मोर्चा द्वारा 12 घंटे के भारत बंद के आह्वान के मद्देनजर शाहपुर के पास प्रदर्शनकारियों ने जीटी रोड और रेलवे ट्रैक को ब्लॉक कर दिया। भारत बंद के दौरान किसानों ने बिहार में मुजफ्फरपुर हाजीपुर हाईवे को जाम कर दिया है। भारत बंद को लेकर अमृतसर में वल्लाह रेल फाटक पर दिल्ली रेल मार्ग पर धरना शुरू कर दिया गया। हालांकि पुलिस द्वारा सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हुए हैं और अतिरिक्त पुलिस फोर्स भी लगाई गई है। वहीं ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक किसानों के भारत बंद को देखते हुए एन एच ट्वेंटी फोर पर गाजीपुर बॉर्डर पर यातायात बंद कर दिया गया है। बंद के दौरान क्या-क्या खुला रहेगा ये भी हम आपको बता रहे हैं। किसान नेताओं के अनुसार भारत बंद के दौरान किसी कंपनी या फैक्ट्री को नहीं बंद कराया जाएगा। Petrol pump, medical store, general store जैसी जरूरत की जगह खुली रहेगी। क्या-क्या बंद रहेगा ये भी हम आपको बता दें कि किसानों के भारत बंद के दौरान रेल और सड़क यातायात को बाधित करने की योजना है। सुबह 6 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक सार्वजनिक स्थलों को बंद किया जा रहा है। नए कृषि कानून के खिलाफ किसानों के प्रदर्शन के 4 महीने पूरे होने पर संयुक्त किसान मोर्चा ने आज भारत बंद का आह्वान किया है। बंद सुबह 6 बजे से शुरू हो चुका है और ये बंद शाम 6 बजे तक रहेगा। किसानों ने देश के नागरिकों से बंद को पूरी तरह सफल बनाने की अपील की है। हालांकि उन्होंने कहा है कि भारत बंद में शामिल होने के लिए किसी से जबरदस्ती नहीं की जाएगी। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बांग्लादेश के 2 दिवसीय दौरे को लेकर रवाना हो चुके हैं। इस दौरान बांग्लादेश ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की 2 दिवसीय यात्रा के दौरान नई दिल्ली और ढाका के बीच कम से कम 5 सहमति पत्रों पर हस्ताक्षर होने की संभावना है। पीएम मोदी बांग्लादेश की स्वतंत्रता के स्वर्ण जयंती समारोह और इसके संस्थापक शेख मुजीबुर रहमान के जन्म शताब्दी समारोह में शामिल होने शुक्रवार को ढाका पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 से 27 मार्च तक की अपनी 2 दिवसीय यात्रा के दौरान बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना के साथ प्रतिनिधि मंडल स्तर की वार्ता भी करेंगे। कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद से मोदी की ये पहली विदेश यात्रा है। बांग्लादेश के विदेश मंत्री डॉक्टर ए के अब्दुल मोमेन ने कहा है कि एमओयू की संख्या कम या ज्यादा हो सकती है, लेकिन कम से कम 5 एमओयू पर हस्ताक्षर होने की संभावना है। इसके अलावा विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला की माने तो पीएम मोदी की इस 2 दिवसीय बांग्लादेश यात्रा के दौरान विभिन्न समझौतों पर हस्ताक्षर होंगे। साथ ही बांग्लादेश से विभिन्न क्षेत्रों में सहयोग बढ़ाने के लिए नई घोषणाएं भी की जा सकती हैं। श्रृंगला ने कहा है कि ये यात्रा बेहद खास तथा महत्वपूर्ण है। इस दौरान दोनों देशों के बीच विशेष संबंधों पर जोर दिया जाएगा। विदेश सचिव ने कहा कि प्रधानमंत्री की यात्रा के दौरान दोनों देशों के बीच विभिन्न समझौते पर हस्ताक्षर किए जाएंगे। इसमें दोनों देशों के बीच सहयोग से संबंध कई समझौते शामिल हैं।
सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक शेख हसीना शुक्रवार सुबह ढाका के हजरत शाह जलाल अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर पीएम मोदी की अगवानी करेंगी। उन्होंने कहा है कि दो दिवसीय दौरे के दौरान मोदी शनिवार को दक्षिण पश्चिम स्थित सतखीरा और गोपालगंज के जुरेश्वरी और ओरकांडी मंदिरों में दर्शन के लिए जाएंगे। महाराष्ट्र के मुंबई में एक अस्पताल में देर रात भीषण आग लग गई, जिसके चलते दो लोगों की जान चली गई है। घटना भांडुप इलाके की है। असल में यहां स्थित ड्रीम मॉल में भीषण आग लगी थी। इस मॉल में तीसरे मंजिल पर एक अस्पताल भी था, जहां सत्तर से ज्यादा मरीज थे। इनमें से ज्यादातर कोरोना वायरस से संक्रमित मरीज थे। घटना के बाद फायर ब्रिगेड की मदद से अस्पताल के अंदर से सभी मरीजों को निकालकर दूसरे अस्पताल में शिफ्ट किया गया है। आग पर काबू पाने के लिए फायर ब्रिगेड की बीस से ज्यादा गाड़ियां मौके पर मौजूद थी। आग देर रात करीब साढ़े ग्यारह बजे के बाद लगी, जिसकी जानकारी फायर ब्रिगेड को दी गई। आग कैसे लगी इसकी जांच की जा रही है। साथ ही अस्पताल के अंदर भी सर्च किया जा रहा है कि कहीं और कोई दूसरी मंजिल पर कोई मरीज तो अंदर नहीं फंसा है। घटना के बारे में जानकारी देते हुए डीसीपी प्रशांत कदम ने बताया कि करीब नब्बे से पंचानवे प्रतिशत मरीजों को बचा लिया गया है, जबकि दो लोगों की जान चली गई है। उन्होंने कहा कि मरने वालों की संख्या और भी बढ़ सकती है। घटना को लेकर मुंबई मेयर ने कहा है कि मैंने पहली बार मॉल के अंदर अस्पताल देखा। आग लगने की वजहों का पता लगाया जा रहा है। कोरोना मरीज समेत अन्य मरीजों को दूसरे अस्पताल में शिफ्ट किया जा रहा है। वहीं दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की बात भी कही जा रही है। ज्यादातर कोरोना मरीज थे भर्ती और बताया जा रहा है कि अस्पताल में कुल छियासी मरीज थे, जिनमें से तिहत्तर कोरोना मरीज थे और तीन अन्य बीमारी से पीड़ित थी। इनमें से तीस मरीजों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है और जंबो सेंटर में भेजा गया है। और GoodMorningIndia की खबरों में इतना ही। आप देखते रहिए NEWZ World India.